नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। Supreme court में सोमवार को कांवड़ यात्रा name plate विवाद मामले में सुनवाई हुई। इस दौरान कोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार के उस फैसले पर अंतरिम रोक लगा दी है जिसमें कांवड़ रूट पर दुकानदारों को अपनी पहचान बताने को कहा गया था। अदालत ने कहा है कि दुकानदारों को अपना नाम या पहचान उजागर करने की जरूरत नहीं है। कोर्ट ने कहा है कि दुकानदारों को बस खाने का प्रकार बताना होगा। दुकानदार दुकान पर शाकाहारी या फिर मांसाहारी किस प्रकार का खाना बेच रहे हैं, बस ये बताना होगा। इस संबंध में कोर्ट ने उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश सरकार को नोटिस जारी किया है। साथ ही अदालत ने यह भी कहा है कि अगर याचिकाकर्ता अन्य राज्यों को भी इसमें शामिल करना चाहते हैं तो उन राज्यों को भी नोटिस जारी किया जाएगा। इस मामले में अगली सुनवाई 26 जुलाई को होगी। सुनवाई के दौरान क्या-क्या दलीलें दी गई हैं? NGO association of protection of civil rights ने उत्तर प्रदेश सरकार के आदेश को Supreme court में चुनौती दी थी। सोमवार को Justice ऋषिकेश राय और Justice एसवीएन भट्टी की पीठ ने इस पर सुनवाई की। सुनवाई के दौरान Justice एसवीएन भट्टी ने कहा कि मेरा भी अपना अनुभव है। केरल में एक शाकाहारी होटल था जो हिंदू का था, दूसरा मुस्लिम का था। मैं मुस्लिम वाले शाकाहारी होटल में जाता था क्योंकि उसका मालिक दुबई से आया था और वो साफ सफाई के मामले में इंटरनेशनल स्टैंडर्ड को फॉलो करता था। ये पूरी तरह से आपकी पसंद का मामला है। मामले पर सुनवाई के दौरान एनजीओ की ओर से पेश वकील सीयू सिंह ने कहा है कि यूपी सरकार के इस फैसले का कोई वैधानिक अधिकार नहीं है। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ है। कोई भी कानून पुलिस कमिश्नर को इस तरह की शक्तियां नहीं देता है। सड़क किनारे चाय की दुकान या ठेला लगाने वाले दुकानदार की ओर से इस तरह की नेम प्लेट लगाने के आदेश देने से कुछ फायदा नहीं होगा। वरिष्ठ अधिवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा है कि ये छद्म आदेश है। सिंघवी ने कहा है कि कांवड़ यात्रा दशकों से हो रही है। सभी धर्मों के लोग मुस्लिम, ईसाई और बौद्ध कांवड़ियों की मदद करते हैं। कांवड़ियों को मांसाहार खिलाने को लेकर सख्त कानून पहले से बने हैं। सिंघवी ने कहा है कि यह आदेश कांवड़ यात्रा के छद्म आदेश हैं। इस आदेश का पालन नहीं करने वालों पर यानी name plate नहीं लगाने वालों पर जुर्माना लगाया जाएगा। ये यात्रा हजारों किलोमीटर की होती है। इस बड़े रूट पर बड़ी तादाद में चाय की दुकानें, ठेले और फलों की दुकानें हैं। ये आदेश तो इन दुकानदारों के लिए आर्थिक तंगी लेकर आएगा। आपको बता दें कि इसकी शुरुआत यूपी के मुजफ्फरनगर में हुई थी। यूपी में मुख्यमंत्री yogi adityanath ने कांवड़ यात्रा से पहले जरूरी निर्देश जारी किए थे। सरकार के मुताबिक सड़क किनारे ठेले समेत हर खाद्य पदार्थ की दुकानों के मालिकों को अपने नाम का बोर्ड लगाना जरूरी कर दिया गया था। इस नियम की शुरुआत मुजफ्फरनगर से हुई थी। वहां स्थानीय प्रशासन ने कांवड़ यात्रियों के रास्ते में पड़ने वाली दुकानों पर उनके मालिक और संचालक के नाम लिखने के निर्देश दिए थे। मुख्यमंत्री yogi adityanath ने 19 जुलाई को अफसरों के साथ समीक्षा बैठक की थी और पूरे प्रदेश में कांवड़ यात्रियों के रास्ते में पड़ने वाली हर दुकान के मालिक और उसके संचालक का नाम लिखने का निर्देश दिया था। मुख्यमंत्री ने हलाल प्रोडक्ट्स बेचने वालों पर भी कार्रवाई करने का आदेश दिया था। इसे लेकर राज्य समेत देश की राजनीति गर्मा गई है। विपक्ष ने यूपी की yogi adityanath सरकार के इस आदेश को सांप्रदायिक करार दिया और भाजपा पर विभाजनकारी राजनीति करने का आरोप लगाया। इस फैसले के पीछे बीजेपी का तर्क था कि हिंदुओं को भी अपनी आस्था की शुद्धता बनाए रखने का वैसा ही पूरा हक है जैसे अन्य धर्मों के लोगों को। पहले ये आदेश मुजफ्फरनगर पुलिस ने सिर्फ जिले के कांवड़ यात्रा मार्गों पर पड़ने वाली दुकानों और भोजनालयों के लिए जारी किया था। विपक्ष के विरोध के बाद मुख्यमंत्री yogi adityanath ने इसे पूरे प्रदेश में लागू करने का आदेश दे दिया था। इसके अलावा राज्य सरकार ने घोषणा की थी कि हलाल सर्टिफिकेशन वाले उत्पाद बेचने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि सावन के महीने में निकलने वाली कांवड़ यात्रा सोमवार से शुरू हो गई है। राज्य में चार प्रमुख कांवड़ यात्रा मार्ग हैं। उत्तराखंड के हरिद्वार से शुरू होती है और पश्चिमी यूपी के जिलों से गुजरती है। पश्चिमी यूपी के मार्गों के अलावा पूर्वी यूपी में स्थित वाराणसी से भी कांवड़ यात्रा होती है और झारखंड के देवगढ़ में समाप्त होती है। पूर्वी उत्तर प्रदेश में बाराबंकी और गोंडा के बीच भी कांवड़ यात्रा होती है। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही है। darsh news के साथ बने रहें और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद।